नमस्कार, रेसिपी मंत्रा में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बिहारी स्टाइल चना दाल तड़का। अचानक से घर में कोई मेहमान आने वाला हो और घर में कोई हरी सब्जी ना हो तो ये रेसिपी आप बना के खिलाइएगा, ये सब्जी आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलते हैं इसे बनाने के लिए।
सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक बटन दबा के मेरे वीडियोस को लाइक करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें।
सबसे पहले आपको चाहिए होगा एक कप चने का दाल, और दाल को आप तीन से चार घंटे पहले भिगो के रख दें ताकि वो अच्छे से फूल जाए। और अगर आप दाल को नाखून से कट करके देखेंगे तो ये कट जा रहा है, इसका मतलब कि ये अच्छे से फूल गया है। दाल को अब आप कुकर में डाल दें और मेजरिंग कप से मैंने एक कप दाल लिया था तो उसी कप से मैं ढाई कप पानी डाल रही हूँ। तो जिस कप से, कटोरी से आप दाल नापें उसी बर्तन से आप ढाई कप पानी डालें। दाल में हमें पानी हमेशा दाल से थोड़ा सा ज़्यादा रखना होता है, यानी कि लगभग एक इंच। आप यहाँ पे डालें स्वाद के अनुसार नमक। तो यहाँ पे मैं आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। अब आप कुकर का ढक्कन लगा दें और दाल को पकने के लिए छोड़ दें। गैस का आंच मीडियम से लो के बीच में रखें और कुकर में एक सीटी लगने दें। कुकर में एक सीटी लग गया है। अब आप गैस बंद कर दें और इसे तब तक ना खोलें जब तक कि कुकर का प्रेशर अपने आप निकल ना जाए। और कुकर का ये देखिए प्रेशर निकल गया है, तो खोल के चेक कर लेते हैं। ये देखिए दाल हमारा अच्छे से पक गया है और अगर आप इसे हाथ से दबा के देखेंगे तो ये दब जा रहा है। दाल को हमें इसमें पूरी तरीके से गलाना नहीं होता, दाल हमारा खड़ा खड़ा होना चाहिए लेकिन दाल पक जाना चाहिए अच्छे से। तो अब हम चलते हैं दाल के लिए तड़का तैयार करने। सब्जी को बनाने के लिए अब आपको सबसे पहले क्या करना है कि कढ़ाई गरम कर लेना है। और जैसा कि आज हम बिहारी सब्जी बना रहे हैं तो बिहारी सब्जी की खास बात होती है कि इसे हम बनाते हैं सरसों के तेल में। तो अब आपको यहाँ पे डालना है तीन से चार बड़े चम्मच सरसों का तेल। और सरसों के तेल में थोड़ा सा कच्चेपन का टेस्ट होता है तो इसे अच्छे से गर्म हो जाने दें, नहीं तो सब्जी में इसके कच्चेपन का थोड़ा सा टेस्ट आएगा। जैसे ही तेल गर्म हो जाए आप डालें कुछ साबुत गरम मसाले। तो यहाँ पे मैंने डाला है एक तेज़पत्ता और दो छोटी इलायची, लेकिन इलायची को डालने से पहले मैंने आगे से तोड़ लिया था। थोड़ा सा दालचीनी, चार पांच लौंग, एक बड़ी इलायची। और जब भी आप डायरेक्ट तेल में इलायची डालते हैं तो इलायची को हल्का सा कूट के डालें। अगर आप बिना कूटे डाल देंगे तो इलायची कभी-कभी तेल में फट जाती है। आधा चम्मच साबुत जीरा। इन सभी साबुत गरम मसाले से सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब आपको इसमें डालना है एक पिंच हींग। जी हाँ, खाने में अगर थोड़ा सा हींग डाला जाए तो एक तो हींग हमारे डाइजेशन का बहुत अच्छा काम करती है और खाने का टेस्ट भी बढ़ जाता है। सभी साबुत मसाले हमारे भुन गए हैं, जीरा भी हमारा चटकने लगा है। जैसे ही जीरा चटकने लगे बस आपको डालना है दो मीडियम साइज के कटे हुए प्याज। और प्याज को आप मीडियम आंच पे तब तक भुनिए जब तक कि प्याज आपकी अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए।
अगर आपके घर में कोई हरी सब्जी ना रखी हो और सोचना पड़े कि क्या बनाया जाए जो टेस्टी भी हो और सबको पसंद आए, तो ये आप दाल तड़का को बना के देखिएगा। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनता है और मुझे पूरी उम्मीद है कि ये रेसिपी आप सबको बहुत पसंद आएगी। और आप इसे रोटी से, पराठे से, पूड़ी से या चावल किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। प्याज को मैंने अच्छे से भून लिया है और ये हल्का सा सॉफ्ट हो गया है, इसका कलर भी चेंज हो गया है। जैसे ही प्याज हल्की सी सुनहरी होनी शुरू हो, आपको डालना है एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन को 30-40 सेकंड तक प्याज के साथ भून लेंगे। इससे क्या होता है कि अदरक लहसुन के जो कच्चेपन का टेस्ट है वो निकल जाता है। अब आप गैस का आंच बिल्कुल धीमा कर दें, क्योंकि यहाँ पे आपको डालने हैं कुछ सूखे मसाले। एक चौथाई चम्मच आपको यहाँ पे डालना है हल्दी पाउडर, आधा चम्मच आपको डालना है धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच मिर्ची पाउडर या मिर्ची पाउडर आप अपने तीखे के अनुसार इसमें डालें। और अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर। जी हाँ, इससे हमारी सब्जी में कलर बहुत अच्छा आता है और ये ज़्यादा तीखा नहीं होता है। वैसे बिहार में कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर का इस्तेमाल नहीं करते हैं, लेकिन अगर आप इसे सब्जी में डाल देते हैं तो सब्जी का जो कलर है वो बहुत अच्छा आ जाता है। तो अब इन सूखे मसाले को हम बिल्कुल धीमी आंच पे एक मिनट भून लेंगे। मसाले हमारे अच्छे से भुन गए हैं। अब आपको डालना है यहाँ पे दो मीडियम साइज के कटे हुए टमाटर। टमाटर हमारे जल्दी पक जाएं इसलिए यहीं पे हम आधा चम्मच नमक डाल देंगे और नमक हमें मसालों के अनुसार ही डालना है। और दाल को पकाते समय भी हमने नमक डाला है, तो यहाँ पे नमक हमें मसालों के अनुसार ही डालना है। अब आपको यहाँ पे डालना है आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। जी हाँ, गरम मसाला पाउडर से हमारी सब्जी में टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। नॉर्मली जब सब्जी बनाते हैं तो हम गरम मसाला पाउडर आखिरी में डालते हैं, लेकिन आज हम इस सब्जी में मसाले को टमाटर के साथ ही भून लेंगे ताकि जो मसाले का टेस्ट है वो हमारे तड़के में अच्छे से आ जाए। मसाले हमारे जले ना और टमाटर जल्दी पक जाए, इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे। अब आप इसे ढक दें और ढक के इसे आठ से दस मिनट तक पकने के लिए छोड़ दें। मसाले को हमें तब तक भुनना है जब तक कि मसाले में से तेल अलग ना होने लगे और जो हमने इसमें टमाटर डाला है वो अच्छे से गल ना जाए। बीच-बीच में आप मसाले को खोल के चलाते ज़रूर रहें। और 10 मिनट हो गए हैं और ये देखिए मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है, टमाटर अच्छे से पक गए हैं, मसाले में से तेल अलग होने लगा है। ये मसाले के भुनने की पहचान होती है। जब मसाला भुन जाता है तो कढ़ाई के किनारे किनारे आप देखेंगे कि तेल छोड़ देता है। मसाले हमारे अच्छे से भुन चुके हैं तो अब हम यहाँ पे डालेंगे पकाया हुआ दाल जो हमने जो हमने पहले ही पका के रख लिया था। मसाले के साथ दाल को हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अगर आपको ये ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है तो यहाँ पे आप थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं।
अब आप इसे ढक दें और ढक के इसे पाँच मिनट तक पकने के लिए छोड़ दें। गैस का आंच मीडियम से लो के बीच में रखें। पाँच मिनट हो गए हैं और ये देखिए सब्जी हमारी पहले से काफ़ी गाढ़ी हो गई है। ठंडी होने के बाद ये थोड़ी सी और गाढ़ी हो जाएगी और सब्जी की जो ग्रेवी है वो आप अपने हिसाब से थोड़ा सा पतला या थोड़ा सा गाढ़ा रख सकते हैं। तो अब आपको यहाँ पे डालना है थोड़ी सी ताज़ा बारीक कटी हुई हरी धनिया के पत्ते। देखिए हमारी सब्जी देखने में कितनी लजीज दिख रही है और खाने में भी ये उतनी ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। तो चलते हैं गर्मा गर्म से इसे सर्व करने के लिए। chana dal tadka की इस रेसिपी को आप भी एक बार ट्राई कीजिए। रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर इस रेसिपी को बनाते समय आपको कोई भी समस्या आए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं जल्द से जल्द आपके सवालों का जवाब दे सकूं। और इतनी सब्जी में परिवार के तीन से चार लोग आराम से खा लेंगे। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ रेसिपी मंत्रा में। तब तक के लिए बाय बाय।